गुड मारिंग टू आला भियो, वेल्कम बैक टू अवर चैनल, MD Inter College शिपरावो, और दूसरा चैनल जहाँ तक आपको पता ही होगा, मैं इस ग्यान चैनल चलता है, उस चैनल के माध्यम से हम आपको वीडियो अप्लोड कराते हैं, और ये आज Inter का पहला वीडियो होगा, क्योंकि मैंने 9th High School के वीडियो अप्लोड किया है, फस्टिर का वीडियो मैंने अप्लोड किया था, लेकि रिस्पांस ना मिलने की विजए से मैंने 12th के भी वीडियो अप्लोड नहीं किया, लेकिन कोरोना के चलते आज मजबूरन हमें वीडियो अप्लोड करने पड़ रहे हैं, क्योंकि घर पर रहे के ही आपको पढ़ाई करनी है, फिलान में 31 अगस के बाद क्या प्लान बनता है, तो फिर बात में decision करेंगे, कब class शुरू होगी आपकी offline class, तो हम बात करेंगे, तो आज हम बताएंगे आपको कि class 12 के chapter में से कुछ chapter से मतलब कम हुआ है, लेकिन पूरे-पूरे chapter नहीं अटा है, कुछ में से reduce किया गया है, आपका 30% slaves कम किया गया है, तो आपको उनी चेप्टर में से 30% में लब कुछ-कुछ slaves निकाल कर 30% कम कर दिया गया, यहनिक 70% course पहले से 70% course आना है, तो क्या आना है, क्या नहीं आना है, उसको आप लोग ध्यान समझे, अब आप जो मैं वीडियो में बताऊंगा, उसके according आप अगर प्यारी करेंगे, तो आप अच्छे mark अप कर सकते हैं, राइट? तो सबसे पहले में टॉपिक है आपका संबंध अथा फलन, ठीक है? संबंध अप फलन में 10 marks, आपके, मतलब 10 marks का आएगा एक्जाम में, बोर्ड एक्जाम में, तो आपको उसके हिसाब से 10 number की त्यारी करनी पड़ेगी, इसके बाद जो दूसरा topic है 20 गडित algebra में, वो आपका 13 number का आता है, इसके बाद अब आपको कलन, ये बेटे आपका सबसे ज़्यादा marks केरी कराएगा कलन, इसी में बहुत ज़्यादा chapter है और topics हैं, तो इसे आपको अच्छी तरीके से इस पर preparation करनी है, अगर कुल मिला के देख लोगर 44 number का ये त्यार कर लिया, तो 44, 54, 54 number यानि कि पास आपका total, आपका 33 number चाहिए होते हैं 100 में से, पास होने के लिए, और 100 ये होगा, इसमें particular नहीं होता है, इसमें आपको पूरे 100 number की त्यारी करनी पड़ेगी, राइट, चलिए, अब इसके बाद कलन के अलाबा, इसके बाद अगला topic है, सदिस सथा त्रिवी में जामिती, तो सदिस में क्या करना है, आपको 17 number का आपकी त्यारी के लिए, आपको 17 number आपको करना पड़ेगा त्यार, ठीके, तो 17 number का इसमें आता है, इसके बाद रेखिक प्रोग्रामर, ये आपका 6 number का आएगा, इसमें कुछ business है ही नहीं, कोई जादा है नहीं, इसमें business चर्चा करेंगे, तो ये 6 number का ही है, इसके बाद आएगी probability, ये आपकी बेटे 10 number की आएगी, तो कुल मिलाके अगर इनको जोड़ा जाए, तो 100 number आपके इस प्रकार से होते हैं, यानि कि 100 number आपको, अगर ये topics आपने इस तरीके से पढ़ेंगे, तभी आपको 100 number मिलेंगे, ये नहीं कि आपने इसी पर लगे रहे इसको त्यारी कर ली, तो कोई जोड़ोई नहीं, आपका 13 number से ही ये आने वाला है, ठीके, इसमें आप लगे रहे प्राइकता में तो ये 10 number का आना है, तो आपको सभी topics पर थोड़ी थोड़ी चर्चा सभी पर अच्छी ची करनी, तभी आप अच्छे marks प्राप्त कर पाएंगे, ठीके, गणित कोई पढ़ना कटी नहीं, गणित क्या है, गणित अगर रटोगे, तो कटी नहीं समझोगे तो बहुत ही जी है, तो इसलिए मैं समझना है, रटना नहीं है, तो कोसिस करेंगे, हम वीडियो अपलोड करेंगे, अब आपको इंटर के भी वीडियो डेली के डेली या लगवक जब भी हो पाएगा, तो हम आपको वीडियो अपलोड करके दिया करें करेंगे थीक करें तो चलिंए ऐसना तो चलिए अब उम्मिद करते हैं कि आप लोगों को यह बात समझ आई गया है और जो हटाया गया है उसको मेंसन करेंगे जो नहीं अटाय गया मतलब हुँ चलिए ले करेंगे संबंत गव्लण के जो चेप्टर है उसमें जो टॉपिक आता है आपका संयुक्त फलन ये अब आपका नहीं आएगा ठीके दूसरा फलन का ब्यूत करम ये भी आपका नहीं आएगा तीसरा दुविधारी यो शंक्रियां है ये आपके चेप्टर से फिलाल में हटा दीगी है बात में क्या होता है वो उसमें प्रितलों त्रिकुर्मिति फलनों के जो आलेख आते थे जो डाइगराम मराना पड़ता था जो आलेख हीचना पड़ता था वो आपका नहीं आएगा और प्रितलों त्रिकुर्मिति के फलनों के प्रारंबी गुर धर्म ये टॉपिक आपका नहीं आना है तो कुल म जो एकाई unit 2 है 20 गड़ित algebra से उससे आपको कुछ भी नेट आए गया है हाँ बड़ी खुसी की बात है algebra आपकी पूरी-पूरी आनी है जो पहले आता था वही आना है ठीक है algebra जो आपकी 13 नंबर की आती थी वह आपकी बहिसी आएगी वह आपको उसी तरीके से तैयारी करनी है चलिए बात करते हैं कलन की कलन की इस से रोले तोह और लेंगराज की मद्वान् प्रमें होती थी। और रूले की प्रमें और लेignment, लेंगराज मिर्आज की जो मेलो थेडम आई वो आपकी नहीं आनी है बच्छों को थोड़ा ठभी लगती थी। थे। बो आपte देंगे नहीं आनी है मदमान थेवरम आनके इस पर उत्पत्ति नहीं पूछता है कि उत्पत्ति उसकी कैसे हुई उससे जो क्यूशन आते थे थे वो क्यूशन आपको नहीं पढ़ने हैं तथा उनकी ज्यामिती ब्याख्य और अनुप्रियोक तो यानि वही बात हो चेप्टर पढ़े ही नहीं तो मैंने बता इसलिए रहा हूं क्योंकि अगर आपके पास पुरानी बुक है पुरानी बुक से ही तयारी करिएगा नई बुक अभी तक नहीं आई मार्केट में तो आप पुरानी बुक से ही पढ़िएगा उसी बुक से आप लोग क्या करेंगे ये वाले टॉपिक छोड़ेंगे, बाकी का सारा प्यार करेंगे, चलिए हम बात करते हैं, यूनिट नंबर फोर की, यूनिट नंबर फोर में सदिस अथा त्रविमे जामिती, जो आपकी यूनिट है, इकाई है, चौथी इकाई, उसमें मेटे सदिसों के जो अद्रिक्स त्रिक गुणन फड़ है, वो आपको प्रिपेर नहीं करने है, ये आपका सिलिवस में नहीं रखा गया है, ठीक है, अब सिब एक हेडिंग आती थी, उसी का ये टॉपिक है, वो आपको तयार नहीं करना है, अब तिर्मिमे जामिती का परिचे है, ये अगला जो टॉपिक है, उसमें से दो रेखाओं, तथा दूसरी बात है, दो तलो की, तथा तीसरी बात है, एक रेखा का एक तल के बीच कोण स जो रिलेटिट केशन थे, वो आपको तयार नहीं करते, ये आपको इससे केशन आते थे, ये दो रेखाओं वाले केशन तिर्मिमे जामिती से आते थे, थी डाइमेंसल से, जो आपकी जिमेटरी है, उससे ये आप आपका स्लेबस अटा दिया गया, ठीक है, चलिए हम बात क पूरा आल लेडी आप जानते ही है, इसमें से ज्यादा नंबर का पूशे नहीं गया, रेखा एक प्रवरावन आपका छे नंबर का आता था, तो ये इसमें से कुछ भी नहीं इटाये गया है, अब हम बात करेंगे एकाई नंबर 6 की प्रोविल्टी की, प्राइक्ता की, प आपका जो आता था प्राइक्ता 10 नंबर की आती थी, तो आपको 10 नंबर में इन दो टापिक्स को तयार नहीं करना है, बाकी के 10 नंबर आपको कहनी कराएंगे, ठीक है, तो कुल मिला के आपको जो मैंने बताया है, तो बो आपको नहीं पढ़ना है, जो मैंने नहीं लिखा है वो आपको पढ़ना है किता हमें सभीक पास है को सभीक पास है तो मैंने ये वीडियो इसली ही बनाए क्योंकि आपको ये पता चल जाए कि सर हमें क्या नहीं पढ़ना है क्या हमें पढ़ना है ठीक है तो उम्मीद करते हैं कि इस बात आपको यहां तक समझ आई होगी अब ह वीडियो को ज्यादा ज्यादा लोगों में शेर करें थाइंक्यू टू अलाभ यो थाइंक्यू श्वामाच